अलवर शहर में पानी की समस्या का कोई इस्थाई समधान नजर नहीं आ रहा रोजाना जल्दाय दफ्तर में पानी की समस्या को लेकर शहर वासी परदशन करते हुए नजर आते हैं शुक्रुआर सुबह भी वार नमबर 16 और 23 के लोगों ने जल्दाय दफ्तर पहुँच कर पानी की मांग करते हुए परदशन किया यहां मुझूद जल्दाय विभाग के अदिक्षन अभ्यांता अमर सिंग ने समस्या का समधान शिक्र किये जाने का आश्वासन दिया इस दुरा निलेश खंडिलवल जोगेंदर कोचर सहीत काफी संक्या में लोग पहुँचे यहां पीडित लोगों ने बताये कि उनके वार में पिछले लगबग साथ दिनों से पानी नहीं आपा रहा यहां के जन परते निधी और जल्दाय अधिकारी कोई समस्या का समधान नहीं कर रहे साथी उन्होंने चेतावनी दि अगर दो दिन में पानी नहीं मिला तो धर ना दिया जाएगा देखिए अलो और सहर में तो पानी की समस्या पूरी विकर टूप से बनी हुई है और आज जल्दाय विवाग इस पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है आज जनता बड़ी तरस्त है वाड नमबर 16 के निवासी बड़े आज मैं कहता हूँ साथ साथ दिन के अंदर इनके पास घरों के अंदर पानी नहीं आता आठ आर दस दिनों जाते हैं और यह रात रात पर जाकते हैं और रात को मोटर चलाते हैं जब देखे सूखी यानि कि कोई समय का पता नहीं है पानी आता नहीं है और यह बिल्कुल पानी के लिए पानी के लिए पानी नहीं है आज यह मुल्बू सुविदा हैं और मैं कहता हूँ कि एकसे इन सावाज य करेंगे और हम इसकी भूट बंसरना करते हैं कि पानी एक आव सकता है उसको यह पूरी करें आप हमने पहले भी किया था इन्होंने कुछ जगे पर तो एक व्यास्थाइं बैठाई हैं लेकिन जो कारे मापे जो बरकर है जो इनके पास एएन है आज वो इस चीज़ पर ध्यान खोलते नहीं है और यह मान के चले किसी साइड एक साइड खोल दिया बाकि मोलों के अंदर पानी नहीं है पीबा का भी प्रेशान ना इजर उदर से लेकर आए तो वह कहां तक हमको पानी देगा हमारी पूर्ती नहीं और यह तो तुमको खाह से बरने दया अर हमारे पास अ मेरे क्या है अब है रहे हैं कि अब करवा दैना तंकी बोरिंग और इंग को दाकर उसम करेंगे सो मार तक को नाम देगा है